इससे पहले तो
बराबर बाढ़ आता है लेकिन पर साल नहीं आया था नहीं आया था।
पर साल नहीं आया था।
इतना इतना बड़ा दहाड़ तो कभी नहीं आया था। ये समझिए कि साठ पैंसठ साल के बाद में इतना बड़ा दहाड़ आया है।
बाढ़ से पूरा बिहार पीड़ित था। या सकते हैं जब बाढ़ आया था तो यहाँ पे पानी कितना था?
चार फीट यहाँ कमर के बराबर।
कमर था।
बहुत दिक्कत था।
क्या पानी कितना चढ़ा हुआ था?
पानी पूरा घर घुस गया था पूरा।
इतना पानी ढुकल था गुमटी के अंदर, इतना एकदम यहाँ तक पूरा डूबल था एकदम। बांध के तो करीब में चला ही था।
लबालब हो गया था।
हाँ।
लेकिन दिनों में पानी इतना कम हुआ है कि लोगों को दिल में थोड़ा सा राहत आया है कि नहीं अब हम रह सकते हैं नारायणी नदी के तट पे। तो लोग नहा रहे हो। हे गाइज, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से हमारे ब्लॉग वीडियोस में। तो आप सभी को लेके आ गया कहाँ, आप सभी को पता होगा कि फतेहाबाद गांव में, फतेहाबाद गांव में नदी के किनारे हम आ गए हैं। और आप सभी को एक बात पता होगा कि बाढ़ से पूरा बिहार पीड़ित था, यानी कि बाढ़ से पूरा बिहार परेशान था, हर जगह डूब गया था। तो वही आज आप सभी को लेके आ गया हूँ कहाँ, फतेहाबाद गांव में, फतेहाबाद नदी के किनारे। तो वही आज आप सभी को दिखाने वाला हूँ कि यहाँ के लोग जैसे परेशान थे, काफ़ी परेशान थे, उनका इतना कलेजा कांप गया था कि मैं आप सभी को क्या बताऊं। और आज देखिए माता रानी का आशीर्वाद ये है कि आज पहले से मुझे लगता है कि थोड़ा सा राहत उनको मिला है। तो आज मैं वही आप सभी को दिखाना चाहता हूं। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियोस को पूरा एंड तक सीन करेंगे, क्योंकि आप सभी का भाई आपको ऐसी हर जगह जाके अपडेट देते रहता है। तो देख सकते हैं मैं यही साइकिल से आया हूँ। ये साइकिल मेरे मित्र का है और मेरे घर से यह छः किलोमीटर के आसपास पड़ता है, यानी उन जाना आना छः दूना बारह किलोमीटर है। तो वही मैं आ गया और आप सभी को आज फतेहाबाद नदी का दिखाऊंगा व्यूज़, कैसे यहाँ पे लोग गुजारा करते थे। जब बाढ़ से जब पीड़ित होते हैं तो उनका रात का नींद दिन का चैन पूरा ख़राब हो जाता है। तो चलिए हमारे साथ एक गार्जियन समान चाचा हैं, तो उनसे थोड़ा सा बातचीत करेंगे और उनसे जानेंगे कि यहाँ का जो परिस्थिति था कैसे गुजरा है और लोग यहाँ का कैसे गुजारा करता था। तो चलिए हमारे साथ एक चाचा जी हैं, आइए चाचा जी इधर। चाचा जी आपका मैं स्वागत करता हूँ हमारे ब्लॉग में। तो आपका सबसे पहले मैं नाम जानना चाहता हूँ, आप कहाँ से बिलोंग करते हैं?
मेरा नाम पारस कुमार शाह, फतेहाबाद।
प्रॉपर फतेहाबाद गांव से।
जी।
तो यहाँ के बारे में आप बता सकते हैं, जब बाढ़ आया था तो यहाँ पे पानी कितना था?
चार फीट यहाँ कमर के बराबर।
कमर तक था, यानी कि अभी तो हम नदी के नदी के जस्ट यहाँ पे हैं और ये जो गुमटी यहाँ पे जो घर दिख रहा है,
हाँ हाँ हाँ, ये गुमटी के अंदर पूरा पानी ढुकल था।
जाके बताएंगे हमको कैसे कैसे क्या हुआ था।
यहाँ यहाँ जो है ना, इतना पानी ढुकल था गुमटी के अंदर, इतना एकदम यहाँ तक पूरा डूबल था एकदम।
जी, अभी पूरा पानी लगा हुआ था, यानी कि पूरा यहाँ तक, जमीन से यहाँ तक क्या फीट होगा?
हाँ हाँ, यहाँ तक चार फीट, चार फीट।
चार फीट। और यहाँ पे आइए चाचा, आप यहाँ पे आइए, आप मुझे
ये ये लोग का घर जो है, घर डूबल था पूरा पानी में।
पूरा घर
ये सब पानी में घर पूरा डूब गया था, कमर पर पानी था।
पूरा घर डूब गया था। अभी अभी भी देख देख सकते हैं आप लोग, पानी हर जगह जगह पे लगा हुआ है। देख सकते हैं पानी हर जगह पे लगा हुआ है।
वहाँ रोड पे है दो चार आदमी उनसे भी बतिया लीजिए।
क्या बोल रहे चाचा?
यहाँ रोड पर भी है दो चार आदमी, उनसे भी घर वाले से पूछ के बतिया लीजिए कितना पानी था घर में, कमर पर पानी था सब लोग।
पूरा देख सकते हैं आप यहाँ पे कि पानी पूरा हर जगह लबालब था। ये जो पीच था, पीच पीच से पूरा परेशान था।
हाँ, इन लोगों से बतिया।
देख सकते हैं पूरा पीच डूबा हुआ था। यहाँ पे जिनका घर है काफ़ी ज़्यादा परेशान थे।
इस पे भी चार फीट पानी था, इस पर भी चार फीट पानी था।
देख सकते हैं क्या पीच पे, पीच पे भी चार फीट पानी चढ़ा हुआ था।
हाँ,
यानी कि यहाँ का लोग, आइए चाचा जी इधर आइए, एक बार फिर से आप चलते हैं इधर में, आप सभी को यहाँ का व्यूज करा रहे हैं। देख सकते हैं कि पूरा पानी से डूबा हुआ था, ये
पूरा घर का मंजर खराब हो चुका है, हर चीज।
पूरा एकदम दशा खराब हो गया। रहना सहना कैसे होता था?
रहन सहन हुए बांधे पे जाके ऊपर बांध, हाँ बांध के ऊपर।
सबसे ऊपर दूसरा बांध है कि पहला बांध है?
पहला बांध है, दूसरा बांध कट गया नीचे कटाव में।
और दूसरा बांध कहाँ है? कटाव में दूसरा बांध कट गया है, तो दूसरा बांध है।
हाँ वहाँ वहाँ से कट गया है पहला बांध, ये दूसरा बांध।
अगर बांध पार अगर पानी चला जाता तो
पानी तो उस पार तो उस बांध के तो करीब में चला ही नहीं था।
लबालब हो गया था।
हाँ
लेकिन अभी पहले से राहत हुआ है।
हाँ, बहुत राहत है, पानी डाउन हो गया, राहत तो मिला।
पानी डाउन कितना दिन में हो गया?
ये चार दिन में हुआ है।
चार दिन में। यानी कि आप देख सकते हैं यहाँ पे पूरा लबालब हो गया है। देख सकते हैं आप लोग, पूरा लबालब हो गया। मैं आपको इधर का सिचुएशन क्या बताऊं कि इधर का देख के सिचुएशन ऐसा लग रहा है कि यहाँ के लोग कैसे रहते थे, जिनका रात का नींद और दिन का चैन पूरा ख़राब हो जाता था। आपको मैं इधर का व्यूज़ दिखा रहा हूँ कि यहाँ पे कैसे लोग रहते थे, ठीक है। तो चलिए आप सभी को एक चीज़ और दिखाना चाहता हूँ। यहाँ पे हमारे गार्जियन समान दादाजी हैं, बुज़ुर्ग लोग हैं, ठीक है। तो चलिए इनसे पूछेंगे कि इनके ज़माने में, यानी कि कई साल पहले बाढ़ आता था कि नहीं आता था, और इस बार कुछ ही दिन पहले जो बाढ़ यहाँ पे आया है, रहन सहन में कितना परेशानी होता होगा। तो चलिए आज हम दादाजी से पूछते हैं। तो दादाजी, सबसे पहले आपका मैं स्वागत करता हूँ हमारे ब्लॉग में, और आपका नाम जानना चाहता हूँ।
मेरा सत्तरन हो तो
आप कहाँ से बिलोंग करते हैं?
हम लोग फतेहाबाद से हैं।
फतेहाबाद से। और जब बाढ़ कुछ दिन पहले जो आई थी, बाढ़ जो कुछ दिन पहले आई थी, यहाँ पे रहन सहन कैसा हो गया था?
बहुत दिक्कत था।
क्या पानी कितना चढ़ा हुआ था?
पानी पूरा घर घुस गया था, पूरा हाउसफुल।
पूरा घर में पानी चला गया था।
हाँ, बांध पर।
आप लोग कहाँ रहते थे? बांध पर चले गए थे।
बांध पर।
और दिल में तो काफ़ी डर हो गया होगा।
हाँ, डर था कि बांध कब टूटेगा, कब ढह जाएगा, डर था बहुत।
पूरा डर दस था।
तो, तो पानी हट गया तो हम फिर दोनों घर में आए हैं।
पानी मिनिमम कितना दिन में पानी कम हुआ है?
इस पानी कम हुआ है चार दिन में।
चार दिन में?
हाँ, ये पानी, हाँ।
चार दिन में इतना पानी कम हुआ है?
हाँ, चार दिन में।
तो देख सकते हैं यहाँ का जो दृश्य है, और पहले से अभी रिलैक्स हो रहा हो महसूस?
अभी कुछ ठीक है। पानी, हाँ, पानी हटने के बाद।
अभी ठीक है, पहले से राहत है?
हाँ, राहत है, पानी हटने के बाद।
तो देखिए, और एक गार्जियन समान हमारे दादाजी यहाँ पे बैठे हैं। तो देखिए दादाजी, आपका स्वागत करता हूँ हमारे ब्लॉग में। और एक बात बताइए, इसके पहले कै साल पहले बाढ़ आया था कि बराबर बाढ़ आता है?
इससे पहले चौसठ
बराबर बाढ़ आता है लेकिन पर साल नहीं आया था नहीं आया था।
पर साल नहीं आया था।
इतना इतना बड़ा दहाड़ तो कभी नहीं आया था। ये समझिए कि साठ पैंसठ साल के बाद में इतना बड़ा दहाड़ आया है।
साठ पैंसठ साल का रिकॉर्ड तोड़ा है ना?
तोरा हाँ साठ पैंसठ साल का रिकॉर्ड तोड़ा है इसने।
साठ पैंसठ साल, यानी कि आप देख सकते हैं इधर का जो जरिया देख रहे हैं, यहाँ का नज़ारा जो देख रहे हैं, ऐसा लग रहा है कि साठ पैंसठ साल का रिकॉर्ड तोड़ चुका है। मुजफ्फरपुर जिले के पारू प्रखंड के अंतर्गत फतेहाबाद गांव का व्यूज आप सभी को मैं दिखा रहा हूं। ठीक है, यह जो गांव है फतेहाबाद गांव से, यानी कि इस नदी का नाम दिया गया है नारायणी नदी, नारायणी नदी।
नारायण।
तो नारायणी नदी के तट पे, यानी कि मैं यहाँ पे हूँ और आप सभी को इस नदी का भी व्यूज दिखाने वाला हूँ। तो देख सकते हैं यहाँ पे, यहाँ का मंजर जो दृश्य होता है, बहुत ही कहा जाता है कि इंसान अपना मौत देख रहा होता है, ऐसा हो गया था। ठीक है, इंसान सो नहीं पाता था, चैन का रोटी नहीं खा पाता था। आप
सारी रात रात बांध पर जनरेटर चलता था और सारी रात आदमी बांध पर जगह रात जगह कर करके रहता था लोग।
यानी कि सारा रात जनरेटर चलाया जाता था, जितने लोग थे, जितने छोटे से बच्चे, सभी लोग रात जाग जाग कर गुजारा करते थे कि मेरे साथ क्या ऐसा होनी हो जाए, इसका कोई जवाब नहीं था इन लोगों के पास। लेकिन आज देखिए माता रानी का आशीर्वाद वही है कि चार दिनों में पानी इतना कम हुआ है कि लोगों को दिल में थोड़ा सा राहत आया है कि नहीं, अब हम रह सकते हैं। काहे कि यहाँ का मंजर आप सभी को दिखा रहे हैं कि कैसा लग रहा है, आप लोग देख के बता सकते हैं कि इधर का नज़ारा कैसा है। दादाजी से मुझे मालूम चला है कि पैंसठ साल का रिकॉर्ड तोड़ा है यह बाढ़। तो एक बार मैं आपको इधर का व्यूज आप सभी को सामने का दिखा रहा हूँ, देख सकते हैं आप लोग। ये प्रधानमंत्री द्वारा बनाया गया है यहाँ पे बैठने के लिए, जी जी, बैठने के लिए, थोड़ा सा विश्राम करने के लिए।
बैठने के लिए
तो देख सकते हैं यहाँ पे ये पूरा डूब गया होगा, पूरा डूब गया था।
पूरा पूरा डूबल था।
तो देख सकते हैं इधर पूरा अभी भी माटी पूरा गीला है, पैर इसमें धंस जाएगा। देख सकते हैं इधर का नज़ारा आप सभी को बहुत ही दर्दनाक लग रहा है इधर। तो देख सकते हैं आप, मैं आप वही मैं आप सभी को इधर का व्यूज़ दिखा रहा हूँ। तो देख सकते हैं, चलिए एक बार छोटा सा व्यूज आप सभी को मैं लेके चलूँगा कहाँ, नारायणी नदी के तट पे। तो देख सकते हैं मैं वही आप सभी को फतेहाबाद का व्यूज़ दिखा रहा हूँ। सामने आपका नज़र जहाँ जहाँ तक जा रहा है, ये पूरा पानी से लबालब हो गया था। और पहला बांध तो वहाँ पे है, मेन बांध आगे है जो मैं चढ़ के आया हूँ, और दूसरा का बांध पानी के कटाव में डूब गया है। तो देख सकते हैं यहाँ पे कितना ज़्यादा परेशानी झेलना पड़ा है। तो आप सभी को इधर का व्यूज मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो देख सकते हैं पानी अभी भी कम नहीं है, पानी का कटाव काफ़ी ज़्यादा तेज़ है और बहाव भी काफ़ी तेज़ है। तो देख सकते हैं यहाँ पे नाव तो लगी है, लेकिन पानी का मात्रा अभी कम नहीं है। हो सकता है, देखते हैं, मापा तो नहीं जा सकता है, लेकिन देख सकते हैं कि पानी का गत जो है, पानी का जो गति है, तेज बहाव है। देख सकते हैं आप लोग।
देख रहे हैं ये फतेहाबाद नारायणी नदी है, नारायणी नदी है। तो यहाँ पे देख का बउआ तू लोग नहा रहे हो? बउआ सब यहाँ पे नहा, नहा रहे, पानी तो काफ़ी तेज है, सावधान होके नहाना बउआ। तो देख सकते हैं पानी काफ़ी तेज गति से बह रहा है, देख सकते हैं यहाँ पे। और जहाँ जहाँ आपका नज़र जा रहा है, दूरों दूर तक जहाँ आपका नज़र जा रहा है वहाँ तक पूरा पानी से लबालब हो गया था। और सामने देख सकते हैं कि बिहार में बाढ़ से बहुत जगह पीड़ित हो गए थे, यानी कि परेशानी झेलना पड़ा था बाढ़ से, देख सकते हैं वहाँ पे। तो यही आप सभी को मैं व्यूज़ यहाँ का दिखाया हूँ, लेकिन माता रानी का आशीर्वाद है कि अभी पहले से बहुत राहत है। तो चलिए आप सभी को अपडेट देते रहता हूँ। और हमारे चैनल पे जो लोग नए होंगे तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियोस को जितना हो सके उतना शेयर ज़रूर करेंगे। तो चलिए माता रानी का आशीर्वाद आप सभी पे बना रहे और मुझ पे भी बना रहे।